लोग जो है प्रोटेस्ट करने पर उतर गए और इतनी भयंकर प्रोटेस्ट की कि ग्यारह जो है इंजन को जला दिया और सात ट्रेन को जला दिया, समझे, इतना जो है भयंकर भी जो प्रोटेस्ट हुई। और उसमें जो है सात सौ करोड़ की इंडियन इंडियन की जो है गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी को ख़त्म कर दिया। और इसमें भी जो है सात सौ सात सौ लोग जो अभी बिहार में अरेस्ट है इस प्रोटेस्ट जिस जिन्होंने जिस तरह हिंसा बढ़ाया और ये सब कदम उठाए। तो इस हम वीडियो में हम जानेंगे कि Agneepath Scheme के बारे में क्या है क्या नहीं है, पूरे फुल डिटेल्स के बारे में, क्यों लोग इस पे जो है प्रोटेस्ट करने पर उतर गए, क्या वजह थी। सबसे पहले देखिए, अग्नि ये ये जो आर्मी फोर्सेस होती है ये तीन तरह की होती है। पहला होता है एक आर्मी, दूसरा होता है जो नेवी और तीसरा होता है एयर एयरफोर्स जिसे हम कहते हैं। इसके तीन ब्रांच थे, मैंने आपको बता दिया। तो चलिए, और ये जो सरकार ने ये जो अग्निपथ के स्कीम के बारे में बताया, इसमें जो भी ज्वाइनिंग करेगा उसे हम कहेंगे अग्निवीर। तो अग्निवीर जो है क्या है, इस वीडियो में पूरे डिटेल्स के साथ जानते हैं। आखिर क्या कारण थे कि जिन्होंने प्रोटेस्ट किया, क्या वजह थी। चलो, सरकार ने तो कह रही कि पचास हज़ार पद खाली है, वो भी चार साल के लिए, तो फिर हम क्यों प्रोटेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो इसकी वजह की सबसे पहला देखिए जॉब इनसिक्योरिटी। इसमें जॉब्स जो है सिर्फ चार साल के लिए थे, इस वजह से प्रोटेस्ट हुआ। और दूसरा इसमें क्या है कि टाइम का वेस्टेज बताया, मतलब ट्रेनिंग का वेस्टेज बताया कि वो चार साल के आखिरी पीक में जाते ही उसको जॉब से निकाल दिया जाएगा, इस वजह से। और ये सब की वजह से जो है लोग इस पर प्रोटेस्ट किए। तो इसको पहले हम जानते हैं कि स्कीम का इंट्रोड्यूस कराते हैं अग्निपथ का, ये है क्या। देखिए, इसमें सबसे पहले क्या अच्छी जॉब है, पचास हज़ार पद है लगभग आ, इंडिया में जो है, इसे लोग जो तैयारी करते हैं इसे पा सकते हैं। और दूसरा है इसमें कि आ, एक इसमें ट्रेनिंग होगी military की और वो अच्छे अच्छे जॉब जो है पा सकते हैं और इसमें जॉब कर सकते हैं, तो ये भी एक अच्छा है। और उसके बाद क्या इनकी सैलरी जो है, इसको इसको जो ज्वाइन करेंगे सत्रह साढ़े सत्रह साल से लेकर इक्कीस साल तक, जिससे कि प्रोटेस्ट होने के बाद सरकार ने दो साल और बढ़ा दिया। क्योंकि देखिए ये उसी समय रिलीज़ हुआ था जिस समय कि दो हज़ार बीस में, ठीक है, ये अग्निपथ जो स्कीम है, लेकिन सरकार कोविड के कारण तो इसे रिलीज़ नहीं की, इस समय रिलीज़ की है, तो इसलिए जो है सरकार ने दो साल इसे और बढ़ा दिया। तो साढ़े सत्रह से तेईस साल के जो लोग हैं कोविड के कारण जो नहीं दे पाए थे, तो इस समय वो दे सकते हैं। तेईस साल तक का टाइम दिया हुआ है, उम्र है, एज है हमारा कि साढ़े सत्रह साल से तेईस साल तक वो जो है इसमें फॉर्म भर सकते हैं और जॉब ले सकते हैं, ठीक है। और इसमें आपको चार ही साल का जॉब रहेगा और आपका फर्स्ट जो स्टार्ट स्टार्टिंग होगा आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा और इक्कीस हज़ार से स्टार्ट होगा, इक्कीस हज़ार, फिर उसके बाद हर साल बढ़ते जाएगा इकतीस हज़ार, इकतालीस हज़ार, इस तरह आपको जो है बढ़ता चला जाएगा। तो आप सोचेंगे कि आपको इक्कीस हज़ार रुपये स्टार्ट हुआ, लेकिन आपकी भी घर में खर्च है, ये भी ज़रूरी है, आपको घर में भी भेजना होगा, ठीक है। उसके बाद जब आप चार साल के बाद रिटायर होते हैं और इसमें आपको जो इक्कीस हज़ार मिलेगा ना, इसमें सेविंग भी होगी, ठीक है। तो वो सरकार जैसे पीएफ होता है उस तरह कटेगा, तो वो सरकार खुद ही और अपने तरफ से भी कुछ इंटरेस्ट बढ़ा के देंगी, तो उसी का पैसा जमा होके रिटायरमेंट के समय आपको अड़तालीस लाख रुपए मिलेंगे।
आप उससे कुछ अपना बिजनेस कर सकते हैं, कुछ कर सकते हैं, ऐसे सरकार कहती है। और बहुत से लोग कहते हैं कि यार मैं अगर चार साल के बाद जो है मेरी जॉब खत्म हुई तो फिर मैं क्या करूँगा। तो सरकार इस पर भी आपको अपॉर्चुनिटी देगी, क्योंकि हमें हमें समाज में जो भी आर्मी में रहता है तो उसे जो है रिस्पेक्टेबल जो है उसे सम्मानित तौर पे देखा जाता है, ठीक है, उसकी बहुत रिस्पेक्ट होती है हमारे सोसाइटी में, और सही बात भी है। लेकिन वो चार साल के बाद उसकी रिस्पेक्ट ख़त्म हो जाए ऐसा कुछ नहीं है। तो क्या है कि उसको कुछ अपॉर्चुनिटी देगी सरकार कि वो क्या कहते हैं दूसरे यहाँ जॉब कर सकते हैं, और ख़ुद ही सरकार कही है कि पहले उसी को ही कहीं भी जॉब होगा जैसे कि, तो उसी को पहले रखा जाएगा, या कुछ पढ़ना सीखना चाहते हैं चार साल के बाद तो वो सीख सकते हैं, एक ये भी है। और उसके बाद क्या है कि सरकार ये भी कह रही है कि अगर कहीं जैसे कोई एटीएम हो गया या जैसे आसाम का आसाम फोर्सेस में जो है उसमें पहले उन्हीं लोग के लेगी जो अग्निवीर है, जो उसमें से रिटायर होके आते हैं, ठीक है। अभी आप देखिए जितने भी आपको एटीएम में मिलेंगे गार्ड सब, तो ये सब जो है रिटायर्ड ऑफिसर होते हैं, ठीक है ना, तो ये सब पे भी उनको जो है जॉब मिल सकती है। अब इसके बाद भी जो है हम जानते हैं इसमें क्या होना चाहिए। मेरे ख्याल से देखिए इनमें देखिए इन लोग को जो अग्निवीर है इन लोग को भी पेंशन नहीं मिलेगा। अच्छा, तो इन लोगों को क्यों नहीं मिलना चाहिए, आखिर हुआ क्या? देखिए जो सरकार जो इन लोगों को पेंशन दे नहीं पाई, इनके पास बजट नहीं था, तो वो जो पेंशन जो अभी बंद कर दिया गया इसका पैसा भी आर्मी फोर्सेस में लगा रहा है, और उससे क्या है वो बहुत सारा वेपन खरीद रहे हैं, हथियार खरीद रहे हैं। क्योंकि आप जाने कि हर एक अदर कंट्री, चाहे वो यूएसए हो या जर्मनी हो, तो वो सब वो सब क्या कर रहे हैं कि अब जो है मैन पावर को ख़त्म कर रहे हैं, अब टेक्नोलॉजी ला रहे हैं, वेपन ला रहे हैं, ठीक है ना। तो वहाँ पे भी इसी तरह का कुछ कुछ रूल है जिससे यहाँ पे भी अग्निवीर के बारे में आया, ठीक है। अब करना क्या चाहिए कि मिनिस्टर की जो है पेंशन को बंद करना चाहिए। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि जब अग्निवीर को नहीं मिल रहा, आर्मी फोर्सेस को नहीं मिला, तो इन लोग को क्यों मिल रहा है। बिल्कुल सही बात है, मेरा भी यही राय है कि बंद ही कर देना चाहिए, क्योंकि जब कोई एमएलए एमपी बनता है तो उसको दोनों का पेंशन मिलता है, एमएलए का भी और एमपी का भी पेंशन मिलता है। और इस पर सत्तर जो है सत्तर करोड़ जो है खर्च करती है सरकार इस पर, सोच सकते हैं आप इस पेंशन पर साल का। तो आप अब ध्यान रखें कि अगर जब अग्निवीर को नहीं मिल रहा है, आर्मी फोर्सेस को नहीं मिल रहा है, तो इन लोगों को पेंशन बंद करना चाहिए। आप देखिए इधर फिलहाल ही सीनियर सिटीजन जो है, जो रेलवे 200 करोड़ खर्च करती थी, तो अब क्या किया उसने सीनियर सिटीजन ख़त्म कर दिया कि उस पर खर्च नहीं करेंगे, अब दूसरी चीज़ों पर खर्च करेंगे। तो उसी तरह जो है इन लोगों की पेंशन को बंद कर देना चाहिए। हाँ, और एक और मेरा ओपिनियन ये है कि जब अग्निवीर जो है ज्वाइन किया, चार साल की ट्रेनिंग लेंगे, तो इनको आप ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट दे दे, ठीक है। कम्युनिके कम्युनिकेशन जो होता है उन लोग का ट्रेनिंग ले रहे हैं तो उन सब का सर्टिफिकेट दे, जो कि बाद में जाके उसे कोई भी जॉब में प्रॉब्लम ना हो। अब चार साल भाई साहब, अब तो हम तो ग्रेजुएशन करने में लगता ही है किसी भी यूनिवर्सिटी से, तो उसको सर्टिफिकेट दे दीजिए, मेरा एक ही ओपिनियन है। तो ये सब जब चेंजेस हो गया ना तो युवा नाराज़ नहीं होगा। तो इस तरह हमें मिलकर एक एक्ट बनाना चाहिए, कानून बनाना चाहिए और इसे जो है नियम से करना भी चाहिए। तो मैंने इस वीडियो में आपको ये चीज़ बताया, I hope आपको कुछ बहुत सारी चीज़ें समझ आएगी। इस वीडियो को आप ज़रूर शेयर करें और क्या गलत है क्या सही है तो मैंने आपको अपना राय भी बता दिया, तो क्या गलत है क्या सही है आप कमेंट करें और मैं आपको कमेंट को पढ़ता हूँ, देखते हैं आपकी क्या राय है क्या ओपिनियन है।